Hello everyone, welcoming you to my YouTube channel Tuition Zone by Anshika. आज हम करने जा रहे हैं quadratic equation का पार्ट वन। इसमें आपके लिए मैं एक ही तरीके के क्वेश्चन लाई हूँ quadratic equation से रिलेटेड। नेक्स्ट टाइम हम quadratic equation के डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करेंगे। चलिए स्टार्ट कर देते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। इसको हमें सॉल्व करना है। रूट थ्री, एक मिनट ये पेन चेंज कर लेती हूँ मैं। ओके, हाँ, तो यहाँ पे है root three x square minus two root x minus two root three. इसे हमें सॉल्व करना है। सबसे पहले तो आपको मालूम होता है हमें ए फाइंड करना होता है। ए हमारा रूट थ्री है। पहले मैं ये वाली इक्वेशन आपके लिए लिख देती हूँ, plus c equal to zero. इस तरीके से पैटर्न होता है, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर के पास वाला हमारा ए होता है, तो मैंने चूज कर लिया रूट थ्री। अब बी हो जाएगा हमारा टू रूट टू माइनस का, ठीक है, और सी हमारा हो गया टू रूट थ्री, किसका, माइनस का। यहाँ देखिए ये है हमारा सी, ये है हमारा बी और ये हमारा था क्या, ए, ठीक है, एक्स के बिना हमने लिखा है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक quadratic equation में रख देते हैं, क्योंकि हमें x को फाइंड करना है। यहाँ पे सॉल्व का मतलब क्या है, आपको x को फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे x के कितने निकलेंगे, टू जो है आपके वैल्यू निकलेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपके स्क्वायर दिया हुआ है। तो आपको मालूम होगा जहां भी स्क्वायर होता है तो उसके x की दो वैल्यूज फाइंड करते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। आ, सबसे पहले तो quadratic equation आप लोगों को याद होगी, जिसे हम हिंदी में श्रीधराचार्य विधि बोलते हैं। तो x equal to क्या हो जाएगा, माइनस का b plus minus root b square minus का फोर ए सी अपॉन का टू ए। ओके, तो इसमें सबसे पहले तो मेरी आदत है ये करने की कि b square minus four a c होता है ना, उसको मैं पहले ही सॉल्व कर लेती हूँ, ठीक है। तो ताकि क्या है कि मैं यहाँ पे सीधे के सीधे उसकी वैल्यू रख दिया करूँ। तो यहाँ पे बी स्क्वायर क्या है आपका, बी है आपका ये वाला वैल्यू टू रूट टू का स्क्वायर माइनस का फोर, ए हमारा है रूट थ्री और बी हमारा है, सॉरी सी हमारा है माइनस का टू रूट थ्री। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले तो स्क्वायर ओपन करते हैं। यहाँ पे देखिए स्क्वायर ओपन करेंगे, स्क्वायर आप ध्यान रखिएगा इसका भी ओपन और इसका भी ओपन करना पड़ता है, यानी कि माइनस जो है वो तो आपका प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा और ये फोर, टू का जो हो जाएगा फोर और रूट टू का जो स्क्वायर होगा वो टू होगा। आप लोगों को इस ट्रिक से जरूर मालूम होगा, ये जब ऐसा करते हैं तो क्या आता है आंसर, टू ही आता है, ठीक है। चलिए माइनस यहाँ पे देखिए फोर, फोर है आपका, फोर का तो मल्टीप्लाई किससे कर लेंगे, टू से कर लेंगे, तो प्लस का हो जाएगा क्योंकि दोनों माइनस के हैं। फोर टू जा एट और थ्री को थ्री से कर लीजिए, ठीक है, क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में थ्री आ जाएगा। तो इसका क्या आंसर आएगा हमारा एट प्लस ट्वेंटी फोर और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा थर्टी टू। यानी कि यहाँ पे जो थर्टी टू आया है वो किसके इक्वल है, ये आपका है b square minus four a c के इक्वल, इसलिए मैं इस equation में सीधे के सीधे उस वैल्यू को पुट करूंगी। माइनस का b, यहाँ पे देखिए माइनस का b आपका क्या रहेगा यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे b है ना, माइनस का है, तो क्या मैं यहाँ पे प्लस का b लिख सकती हूँ अब, क्योंकि माइनस माइनस क्या हो जाएंगे आपके, प्लस हो जाएंगे। तो टू रूट टू यहाँ पे आ गया आपका प्लस माइनस रूट, और अभी b square minus a c, ये यहाँ पे आपको फोर ए सी सॉल्व करवाया था, कितना वैल्यू आया था आपका thirty two upon two a. A की वैल्यू है आपकी, यहाँ पे ए की वैल्यू रख देते हैं रूट का थ्री। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा इस सेकंड वाले क्वेश्चन को हम क्या करते हैं, नीचे कर लेते हैं स्क्रोल। हम्म, इतनी जगह तो आप उनको चाहिए ही होगी, ठीक है। तो इसे सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। Equal to two root two plus minus thirty two का जो स्क्वायर होता है वो होता है हमारा फोर रूट टू, ठीक है, अपॉन टू रूट थ्री तो हमारा है। आप बोलेंगे मैम ये फोर रूट टू आपको कैसे आया, वो ऐसे आया कि जो थर्टी टू का हमें रूट निकालना है ना, तो हम क्या करेंगे उसका एलसीएम ले लेंगे, two sixteen two eight two four two two और वन, यानी कि यहाँ पे कितने पार्ट हो गए हमारे, देखिए फाइव पार्ट हो गए। तो two into two into two into two, तो यहाँ पे देखिए ये पेयर बन गया, ये पेयर बन गया, अकेला कौन रह गया, टू रह गया। इस पेयर से हमारा टू बाहर आएगा, इस पेयर से हमारा टू बाहर आएगा, अगर रूट की बात कर रहे हैं यहाँ पे तो, ठीक है। अंदर हमारा क्या बचेगा, अकेला टू, यानी कि फोर रूट टू। इस तरीके से आप आसानी से ये फाइंड आउट कर सकते हैं। ये फाइंड आउट आप रफ कॉपी में कीजिएगा, ओके। चलो, तो यहाँ पे हमने फाइंड कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे कुछ कॉमन आ रहा है, ऊपर वाली equation में देखिए टू मैं कॉमन ले सकती हूँ, ठीक है। अंदर बचेगा root two plus minus two root two upon two root three. अब देखिए ये जो आपका टू है और टू ये तो कट हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, तो हमारे पास क्या बचेगा, root two plus minus two root two upon का रूट थ्री, ठीक है। तो आपको मालूम है कि नीचे जो है ये फिर से आ गया, हम इसको और नीचे कर देते हैं क्योंकि अभी हमें और जरूरत पड़ेगी, ठीक है, इतनी तो चल जाएगा। चलिए, तो यहाँ पे रैशनलाइज करना पड़ेगा आपको, रैशनलाइज करना तो आता है ना। ये देखिए रूट थ्री है, उसको ऊपर नीचे क्या कर देते हैं हम, मल्टीप्लाई कर देते हैं, two plus minus two root two upon का रूट थ्री, ये तो था ही। रैशनलाइज करते वक्त नीचे वाले नंबर से ऊपर नीचे हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, और अगर यहाँ पे प्लस माइनस में भी कुछ सामने होता तो हम क्या कर देते हैं, यहाँ पे साइन चेंज करके ऊपर नीचे रैशनलाइज कर लेते। चलिए, तो यहाँ पे हमने ये रैशनलाइज किया। अब देखिए इसका क्या होगा सॉल्यूशन, एक तरीके से इसको ब्रैकेट में रखने के बाद इसको इससे भी मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इससे भी मल्टीप्लाई करेंगे। जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या आएगा वहां पे, रूट सिक्स आ जाएगा, प्लस माइनस, और टू रूट टू से जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या आएगा, टू रूट सिक्स आ जाएगा। ओके, अपॉन हमारा क्या रहेगा, रूट थ्री रहेगा। अब सॉरी रूट थ्री और थ्री मिलके क्या हो जाएगा, सॉरी मैंने यहाँ पे रॉन्ग कर दिया, रूट को हटा दीजिए, थ्री हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये वाला रूट, ये वाला और ये वाला मल्टीप्लाई होके थ्री बचेगा। ठीक है, अब क्या करना है, अब आप ध्यान रखिएगा इस चीज को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक बार तो इसको प्लस में लेना है और एक बार इसी को माइनस में लेना है। तो रूट सिक्स एक बार मैं किसमें ले रही हूँ, आपका प्लस में ले रही हूँ, और इसी को एक बार मैं ले रही हूँ आपका माइनस में। ओके, अपॉन थ्री। तो यहाँ पे जब प्लस में लिया तब क्या होगा आपका, देखिए टू रूट सिक्स है और रूट सिक्स है, यानी कि एक रूट सिक्स और दो रूट सिक्स मिलके क्या हो जाएँगे आपके, थ्री रूट सिक्स हो जाएगा। होगा कि नहीं? आ, फिर हम यहाँ पे कॉमा देखेंगे, यहाँ पे थ्री और थ्री काट सकते हैं ना, तो हमारा आ गया एक तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, रूट सिक्सटीन आ गई, और यहाँ पे क्या आएगा, माइनस का रूट सिक्स आएगा कि नहीं हमारा। तो इस तरीके से ये देखिए माइनस का टू रूट था ना, तो एक अगर रूट सिक्स को हम माइनस कर देंगे तो माइनस का तो वैल्यू आएगा, क्योंकि two root six root six से तो बड़ा है। तो इस तरीके से हमने दोनों एक्स फाइंड कर लिए। ठीक है, तो I hope आप लोगों को ये वाली पूरी समझ में आई होगी किस तरीके से होता है। equation आपको क्वेश्चन छोटा लग रहा है, लेकिन देखिए करते करते काफी लंबा हो जाता है, रैशनलाइज के कारण थोड़ा सा लेंदी हो जाता है क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। आगे हम क्वेश्चन नंबर टू से स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू में पूछा कि is root of equation x square minus का थ्री एक्स और माइनस का नाइन इक्वल टू जीरो, क्या ये रियल और डिस्टिंक्ट होगा, ये पूछा है। ठीक है, तो एक बार हम इसको क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, ये आपके टू मार्क्स में ही आएगा मिनिमम, है ना। रियल और डिस्टिंक्ट है कि नहीं इसको पता करने के लिए हमें सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आपके लिए equation लिख देती हूँ यहाँ पे। ठीक है, इसका पहले ए फाइंड कीजिए, ए है आपका वन, बी है आपका माइनस का थ्री और सी है आपका माइनस का नाइन। ओके, जब आपको डिस्क्रिमिनेट ध्यान रखना होता है तो डी इक्वल टू हम रखते हैं बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। ओके, तो ये मानेंगे तो हम इसको इक्वल में भी क्या रखेंगे, देखिए इसको ना मैं यहाँ पे वैल्यू रखती हूँ। जो b है आपका क्या है b, वो क्या है आपका इसमें माइनस का थ्री, तो माइनस के थ्री के स्क्वायर को रखा, माइनस का फोर, ए हमारा है वन और सी हमारा है माइनस का नाइन। इसको सॉल्व कीजिए, माइनस का थ्री का स्क्वायर होगा हमारा तो आएगा थ्री सॉरी नाइन, ठीक है, फिर आएगा माइनस का थर्टी सिक्स, आएगा कि नहीं, क्यों आएगा, क्योंकि फोर माइनस नाइन से मल्टीप्लाई हुआ है, तो आपका आंसर किसमें आएगा, माइनस का ट्वेंटी सेवन ये आपका d equal to आया है, ठीक है। तो यानी कि d जो है हमारा वो क्या है, छोटा है किससे, जीरो से। जब d zero से छोटा होता है तो हमारा आंसर क्या होता है, यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे दिखा लिखा हुआ है आपका कि d जो है जीरो से छोटा होता है तो नो रियल रूट्स एग्जिस्ट, उसके कोई भी रियल रूट्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पूछा था ना, is the root of equation ये रियल और डिस्टिंक्ट है, तो हम आंसर देंगे इसका नो, ये रियल और डिस्टिंक्ट नहीं है। ओके, अब हम इसी के जैसा सेकंड पार्ट भी करते हैं। चलिए, find the nature of root of quadratic equation, इसको मैं इरेज कर देती हूँ एक बार, यहीं पे सॉल्व कर लेती हूँ आपके लिए, ठीक है। यहाँ पे भी हमें यही फाइंड करना है, सेम का सेम। तो इसमें देखिए a equal to आपका टू है, b equal to आपका माइनस का फोर है और c equal to आपका थ्री है। तो d equal to b square minus का फोर ए सी, ये निकाल के देखते हैं हम। B आपका है माइनस का फोर का क्यू स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन हो जाएगा, फोर इंटू ए है आपका टू और c है आपका थ्री, तो सिक्सटीन माइनस फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ठीक है, इक्वल टू इसका आपका आंसर जो आएगा वो माइनस का एट आएगा। यहाँ पे भी जो d है वो छोटा है किससे, जीरो से, तो यहाँ पे लिखेंगे no real root exist, exist ही नहीं करता नो रियल रूट, ठीक है, मतलब कि रूट जो है उसका कोई भी एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो I hope आप लोगों को इस टाइप के क्वेश्चन भी समझ में आए हों, ये आपके दो नंबर में आने के बहुत चांसेस रहते हैं। चलिए थर्ड क्वेश्चन अब कर लेते हैं। देखिए थर्ड क्वेश्चन इतना बड़ा लग रहा है लेकिन सबसे ही छोटा आंसर है इसका, ठीक है। देखिए the value of k, find the value of k, k की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ठीक है, इक्वल रूट है जहां पे k is not equal to zero, यानी कि k sorry not equal to twelve, ये हमें ध्यान रखना है। अगर k की वैल्यू ट्वेल्व आती है तो हम उसको नहीं मानेंगे, ठीक है। तो सॉल्व कर दूं मैं, आंसर स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशन, यहाँ पे सबसे पहले तो आपको d लेना होगा, इसमें equation तो कोई है नहीं ना, वैसे ये equation ही है, हम मानेंगे। इसको आप दो मेथड से कर सकते हैं, या फिर तो आप ये वाला मेथड यूज कर सकते हैं जो मैं अभी लिखने जा रही हूँ, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। बस इससे आप क्या कर लीजिए, उसका डिस्क्रिमिनेंट फाइंड कर लीजिए। पहले ये वाला बताते हैं, फिर दूसरा वाला भी देखेंगे। चलिए बी स्क्वायर, यहाँ पे आपको बी क्या दिख रहा है, देखिए ये equation मैं यहाँ पे आपके लिए लिख देती हूँ, k minus का ट्वेल्व, ये एक्स स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर के पास वाला हमारा ए होता है कि नहीं होता है, और बी हमारा क्या होता है, जो एक्स के पास होता है। तो यहाँ पे एक बार आपके लिए स्क्रीन को क्या कर देती हूँ, बड़ा कर देती हूँ ताकि आपको समझ में आए।
ये देखिए अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि जो x है उसका जो है वैल्यू वो क्या है, यहाँ पे देखिए ये वाला, तो टू के माइनस ट्वेल्व ये हमारा क्या हो गया, b हो गया, और ये हमारा क्या हो गया, a हो गया, और c हमारा क्या हो गया, प्लस का टू। equation को ढंग से देखिएगा, ठीक है। तो ये फाइंड हो गया तो सीधे वैल्यू रखिए, यहाँ पे b है टू के माइनस का ट्वेल्व, इसका क्या करना है आपको, स्क्वायर करना है, माइनस फोर ए आपका क्या है, a की वैल्यू है आपकी k minus का ट्वेल्व और c की वैल्यू है आपकी टू। ओके, ये आपका कंप्लीट क्वेश्चन लिख लिया हमने। अब इसे सॉल्व कीजिए, टू है उसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और ब्रैकेट में k minus twelve इसका स्क्वायर लिखेंगे माइनस, यहाँ पे देखिए फोर और टू मल्टीप्लाई हो जाएंगे, फोर टू जा एट, के माइनस का ट्वेल्व। अब ज्यादातर बच्चे क्या गलती कर देते हैं यहाँ पे, मल्टीप्लाई करना शुरू कर देते हैं कि k को फोर इससे और इसको इससे या इसको इससे, इस, इधर इधर मल्टीप्लाई करना शुरू कर देते हैं, जबकि मल्टीप्लाई करने की हमें जरूरत ही नहीं है। सीधा सीधा आप कॉमन लीजिए। देखिए इस वाली टर्म में और इस वाली टर्म में क्या कॉमन आ सकता है, कॉमन आ सकता है फोर, और k minus twelve भी कॉमन आएगा, आ रहा है कि नहीं, तो k minus twelve में कॉमन ले लेती हूँ यहाँ पे, तो ब्रैकेट अंदर बंद कर देते हैं, तो k minus twelve रह गया यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर था तो एक ही गया आपका, और इधर से तो पूरा का पूरा उड़ ही गया। तो यहाँ पे फोर कॉमन लिया था, क्या बचा आपका यहाँ पे, टू बचा कॉमन। ओके, तो अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखें तो हम एक चीज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो फोर है, ये देखिए जो डिस्क्रिमिनेंट होता है वो तो हमारा इक्वल टू जीरो रहता ही है, तो हम इसको जीरो रख सकते हैं ना। तो ये जो फोर है वो तो हमारा कहाँ चला जाएगा, जीरो के पास चला जाएगा, तो ये तो क्या हो गया हमारा, हट ही गया। अब हमारे पास बचा k minus twelve, और यहाँ पे देखिए इस वाली equation में k minus का फोर्टीन आ गया, आया कि नहीं। तो इसको दोनों को हम क्या रख देंगे, इक्वल टू जीरो, और k minus fourteen इसको भी इक्वल टू जीरो रखेंगे। इससे हमारा k का वैल्यू आ जाएगा ट्वेल्व, और इससे हमारा k का वैल्यू क्या आ जाएगा फोर्टीन। जबकि हमें क्वेश्चन में बोला था कि k equal to twelve हमें नहीं लेना है, तो हमारा आंसर क्या होगा, k equal to fourteen, simple सा। चलिए तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन पे चलते हैं, फोर्थ क्वेश्चन पे, और जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो आपका होमवर्क होगा, ठीक है। उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व करके आपको क्वेश्चन में, सॉरी वीडियो के कमेंट में बताना होगा। तो इसको स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। इसमें क्या फाइंड करना है आपको, x find करना है, तो स्टार्ट कर लेते हैं। देखो इसको मैं आपको पता है कौन सी equation से कराऊंगी, ये quadratic equation से, ताकि आपकी quadratic equation की प्रैक्टिस भी ना छूटे। ओके, तो सबसे पहले तो यहाँ पे हम फाइंड कर लेते हैं b इक्वल टू क्या है यहाँ पे, देखिए फोर बी है, a इक्वल टू क्या है आपका फोर है, और c इक्वल टू आपका क्या है, माइनस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ये आपका c है। ओके, तो अब इक्वेशन रखना शुरू कीजिए। सबसे पहले तो हम क्वेश्चन लिख लेते हैं ताकि हम भी ना भूलें। x equal to b plus minus root का क्या आ जाता है आपका बी स्क्वायर माइनस का four A C upon two A, ठीक है। और मैंने आपको बताया है कि मैं पहले क्या सॉल्व कर लेती हूँ आपका b square minus four A C solve करना पसंद करती हूँ, तो पहले मैं इसको सॉल्व कर लूंगी। बी स्क्वायर हमारा क्या है, फोर बी है, तो इसका हम स्क्वायर कर देंगे, माइनस फोर, ए हमारा क्या है, फोर है, और सी हमारा है माइनस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पे ये तो आ जाएगा sixteen b square minus four four जा सिक्सटीन आ जाएगा। अब ये जो सिक्सटीन है वो इधर भी मल्टीप्लाई होगा और इधर भी मल्टीप्लाई होगा। जब फर्स्ट पे मल्टीप्लाई होगा तो ये हमारा प्लस का साइन हो जाएगा, सिक्सटीन ए स्क्वायर, ठीक है, और अंदर जाएगा तो अभी हमारा प्लस का साइन नहीं होगा, सॉरी माइनस का साइन होगा। यहाँ पे मैंने प्लस लगा दिया। I hope आप लोग कैलकुलेशन मिनिमम ये समझ पा रहे हो। माइनस का four b sorry sixteen b square, क्योंकि सिक्सटीन ऊपर गया है ना। अब देखिए सिक्सटीन बी स्क्वायर और सिक्सटीन बी स्क्वायर तो कट हो गया, क्या बचा हमारा सिक्सटीन ए स्क्वायर, ठीक है। यानी कि b square minus four A C की जगह हम सिक्सटीन ए स्क्वायर लिख सकते हैं। चलिए तो लिख लेते हैं यहाँ पे, इसको क्वेश्चन को मैं डाउन कर लेती हूँ। मैंने काफी कम जगह छोड़ी थी, लेकिन अब जब लिख रही हूँ तो मैं बहुत बड़ा बड़ा लिख रही हूँ ताकि आप लोगों को ये दिख सके। हम्म, तो x इक्वल टू बी हमारा क्या है यहाँ पे, फोर बी है, ठीक है, माइनस, अब प्लस माइनस रूट हमने four b square four A C निकाला है, सिक्सटीन ए स्क्वायर है अपॉन टू ए, ठीक है। यहाँ पे x इक्वल टू क्या रहेगा आपका, माइनस का फोर बी तो रहेगा प्लस माइनस बी, लेकिन देखिए सिक्सटीन बाहर आएगा फोर के रूप में और ए बाहर आएगा, ए स्क्वायर बाहर आएगा ए के रूप में, ठीक है, अपॉन टू ए। अब इसको टू पार्ट्स में बांट देंगे। अब उससे करने से पहले सॉरी यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, टू कॉमन ले लेते हैं, कर सकते हैं ना, अंदर बचेगा हमारा two b plus minus two A upon का टू ए, ठीक है। सॉरी ए की जगह मैंने वैल्यू नहीं रखी आपकी, अरे ए की जगह क्या रखे हैं, फोर रख देते हैं। तो यहाँ पे ए की जगह मैं आपके लिए क्या रख देती हूँ, फोर रख देती हूँ इसको, हाँ ये इरेज हो गया, ठीक है, हाँ यहाँ पे आ जाएगा आपका फोर, तो नीचे क्या आ गया आपका टू Two b plus minus two a और माइनस बी रहेगा, कोई बात नहीं, और अपॉन में एट। तो ये देखिए कट कीजिए, कितना आ जाएगा आपका, फोर आ जाएगा। ओके चलिए, तो यहाँ पे अब यहाँ पे सॉल्व कर रही हूँ, देखिएगा टू है, यहाँ पे टू कॉमन ले सकती हूँ मैं, हाँ बिल्कुल ले सकती हूँ। माइनस का बी प्लस माइनस टू तो हट गया ना, कॉमन कैसे ले लिया। आई होप कॉमन लेने में आपको कोई दिक्कत नहीं आ रही हो, अगर कॉमन लेने में दिक्कत आ रही है तो बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है। अब टू से ये कट जाएगा टू ज़बा, यानी कि हमारे पास बचा माइनस का b plus minus a upon two. अब इसको टू पार्ट्स में बांट देंगे हम, एक इधर और एक इधर। देखिए माइनस का b प्लस का ए बाई टू और माइनस का b माइनस का ए बाई टू, यही हमारा आंसर आ गया। ठीक है, थोड़ा लेंदी है, लेकिन अगर लेंदी नहीं होगा तो आप लोगों को quadratic equation कैसे समझ में आएगी। हर एक पार्ट में हमें quadratic equation काफी इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। अगर आपका नॉर्मल equation से नहीं हो रहा है तो quadratic equation आपकी काफी हेल्प करेगी, श्रीधराचार्य विधि। ओके चलो, तो फिर ये फिफ्थ क्वेश्चन आप ढंग से देख लीजिए, ये आपका होमवर्क है जो मैंने अभी ऊपर कराया उसी की तरह से ये वाला क्वेश्चन है, डिट्टो का डिट्टो है, बस आपकी पावर्स चेंज हो गई है। ठीक है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में आपको लिख के जरूर बताना है। Thank you for watching and और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लिंक लेना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, क्योंकि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपके लिए पीडीएफ लिंक अपलोड किया हुआ है, ताकि आप ज्यादा से ज्यादा क्या कर पाएंगे, वहां पे प्रैक्टिस कर पाएंगे। आई होप आप लोगों को वीडियो काफी पसंद आ रही हो। Thank you for watching and keep supporting the channel. जिस तरीके से आपने मेरे चैनल को सपोर्ट किया है उसके लिए मैं कितना भी थैंक यू बोलूं वो कम है। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।